हेलो दोस्तों and welcome back to another virtual Android rooting method. आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग के साथ एक और virtual Android rooting method share करने वाला हूँ, जैसे आप अपने डिवाइस में बिना किसी पीसी और T W R P recovery के आप अपने डिवाइस में कंप्लीट रूट एक्सेस गेन कर सकते हैं, वो भी जस्ट वन क्लिक से। सो, ज़्यादातर मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ virtual Android rooting method. So basically इसमें आप लोगों को ये होता है कि ज़्यादातर ख्वारी करनी नहीं पड़ती, ना पीसी की रिक्वायरमेंट होती है, ना टी डब्ल्यू आर पी की और ना ही आपके डिवाइस की मतलब किसी तरह का डैमेज पहुँचता है। क्योंकि एक्चुअल एंड्रॉयड को रूट करना, उसके लिए आप लोगों को तरह तरह की फ्लैशिंग करनी पड़ती है, जिसमें से तकरीबन मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि आपका डिवाइस रूट नहीं हो पाता, और अगर रूट भी होता है तो उसमें आप लोगों को मतलब आपके डिवाइस का सॉफ्टवेयर डैमेज हो जाता है और आपको काफ़ी मुश्किलात से गुजरना पड़ता है। सो, मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों को आपके रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपको रूट भी मिल सके और आपको किसी तरह का डैमेज भी ना पहुंचे। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग के साथ एक ऐसा virtual Android rooting method share करने वाला हूं जिससे आपके डिवाइस में तकरीबन आठ virtual Android rooting Android Androids create हो जाएंगे, जिसमें तकरीबन मैक्सिमम आप लोग के साथ रूटेड होंगे एंड जिसमें four point four KitKat Android Android variant से लेकर seven point one Nougat Android variant का आप लोग के देखने के लिए मिल जाएगा। एंड इन सब में आप लोगों को एक्सपोज इंस्टॉलर देखने के लिए मिल जाएगा, प्ले स्टोर सर्विसेज मिल जाएंगी एंड कंप्लीट रूटेड होगा। सो I hope आप लोग की वीडियो पसंद आएगी। ये इस सीरीज़ की लास्ट वीडियो थी, इसके बाद हम दूसरे प्रोजेक्ट्स पे काम करेंगे। सो I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। सो इस वीडियो को आप लोगों ने लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट सेक्शन में बताना कि ये वीडियो आप लोग कैसी लगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड let's get started. इस मेथड को अप्लाई करने से आपके डिवाइस पे कंप्लीट रूट एक्सेस आप लोगों को मिल जाएगा, बट इसकी थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन है। इसकी रिस्ट्रिक्शन बेसिकली ये है कि आपकी डिवाइस की रैम तकरीबन कम से कम टू जी बी होनी चाहिए और आपके डिवाइस की इंटरनल मेमोरी तकरीबन थर्टी टू जी बी होनी चाहिए। एंड इसके अलावा आपके डिवाइस का जो एंड्रॉइड वेरिएंट है वो five point one Lollipop Android Android variant या इससे अप होना चाहिए। सो ये इसके डेवलपर्स की रिस्ट्रिक्शन है। सो, इससे कम डिवाइस पे आप ये मेथड अप्लाई नहीं कर सकते। एंड इसके लिए मैं अभी कुछ ही दिनों में मेथड्स भी अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगा, जिसमें आप लोगों को एक्चुअल एंड्रॉयड को रूट कैसे किया जा सकता है उस पर मैं दोबारा एक सीरीज स्टार्ट करूंगा। सो I hope आप लोग इस सीरीज़ को लाइक करोगे। सो, यहाँ से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं कि मेरा जो डिवाइस है वो नॉन रूटेड है। एंड आप लोगों ने सिंपली अपने किसी भी ब्राउज़र में जाना है। ब्राउज़र में जाने के बाद आप लोगों ने सर्च करना है VMOS. And I hope आप लोग को VMOS के बारे में पता होगा, लेकिन VMOS में कहाँ जाना है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। सो, यहाँ पर आने के बाद, साइड पे आने के बाद यहाँ पे जो ई एन आप लोग के पास लिखा है इसको आप लोगों ने क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप लोगों ने लैंग्वेज को चाइनीज़ लैंग्वेज पे सिलेक्ट कर लेना है। सो चाइनीज़ लैंग्वेज पे सिलेक्ट करने के बाद आप लोग एक और पेज पे इंपोर्ट हो जाओगे, आप लोग किसी और पेज पे चले जाओगे। एंड यहाँ पर आने के बाद आप लोगों ने VMOS Pro download करना है। सो बेसिकली VMOS Pro यहाँ पे जो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा वो तकरीबन थर्टी टू जी बी या थर्टी टू एम बी या इससे थर्टी सिक्स एम बी के आसपास आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, जबकि आपका जो एक्चुअल मतलब जो ग्लोबल वेरिएंट है इसका वो तकरीबन आठ सौ एम बी के आसपास है। सो चाइनीज़ वेरिएंट इसका तकरीबन थर्टी टू जी बी के थर्टी टू एम बी के आसपास है, जो कि मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ। एंड आप लोगों ने इसी तरह से डाउनलोड करना है और अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को जैसे ही इसे ओपन करोगे आपके पास कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। सो आप लोगों ने सिंपली प्लस के आइकन पे क्लिक करना है।
एंड यहाँ पर आपके पास तकरीबन दस वर्चुअल एंड्रॉइड्स आ जाएंगी। एंड ये बहुत कमाल है, ये आप लोग को ग्लोबल वेरिएंट पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। सो, यहाँ पर आने के बाद आप लोगों के पास तकरीबन डिफरेंट एंड्रॉइड वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। आप लोगों को डाउनलोड करने के लिए ग्रीन वाले आप बटन पे क्लिक करना है एंड आपके पास डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। एंड अगर आप लोग पाउज करते हो एंड अगेन आप लोग स्टार्ट करते हो तो आप लोग के पास येलो सा आइकन आएगा, जो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि मेरे पास इसकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। एंड ये तकरीबन हर एक का डिफरेंट डाटा साइज है एंड आप लोग अपने मोबाइल में जैसे इंस्टॉल करोगे आपके पास ये वन टाइम डाउनलोडिंग होगी, बार बार आप लोग को डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि seven point one Nougat Android variant है जिसमें sixty two sixty four bit है। Five point one Android variant है जिसमें आप लोग को थर्टी टू बिट देखने के लिए मिलेगा। Seven point one thirty two bit में, five point one sixty four bit में, four point four Android variant, seven point one Android variant जिसमें आप लोग को प्ले स्टोर सर्विसेज देखने के लिए मिल जाएंगी बिल्ट इनली। एंड यहाँ पर आप लोगों को five point one, five point one and seven point one, seven point one, ये जो नीचे आप लोग के पास जितने भी मिलेंगे ये सारे बिल्ट इनली रूटेड होंगे, बट यहाँ पर कुछ आप लोग को वी I P मिलेंगे। सो, यहाँ पे हम वन बाय वन सारों को आ, सारों को आप लोग क्लिक करेंगे एंड आप लोग चेकआउट करना कि कैसे आपके पास इंस्टॉल होता है। तो सिंपली डाउनलोड होने के बाद आप लोगों ने जस्ट ग्रीन ब्लू वाले आइकन पे क्लिक करना है, आपके पास जो इंस्टॉलेशन इसकी स्टार्ट हो जाएगी, जहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है। एंड वेट करने के बाद आपके पास बूम करके इस तरह से पेज आ जाएगा। एंड यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपके पास डिफरेंट आइकन्स होंगी एंड इसका जो इंटरफेस है यकीन करें बहुत ही स्मूथ है। इसका इसका जो यूजेज है और इसका जो स्पीड है बहुत ही स्मूथ है। बट यहाँ पे अगर सेटिंग्स में आते हैं आप लोग को मैं इसका एंड्रॉइड वेरिएंट भी दिखा देता हूँ जो क्या है seven point one point two Nougat Android variant है। बट इसकी सबसे मज़े की बात यह है कि ये इतने एंड्रॉइड वेरिएंट से डाउनलोड करने के बावजूद इसकी स्पीड पे ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा, ये बिल्कुल स्मूथली वर्क करता है। मैंने तकरीबन सारे के सारे वर्चुअल एंड्रॉइड इस पर क्रिएट डाउनलोड किए हैं एंड मैं आप लोग के साथ वन बाय वन शेयर करूंगा। वीडियो की लेंथ थोड़ी ज़्यादा है बट मैं सारे के सारे आप लोग के साथ शेयर करूंगा, जहां से आप लोगों को मतलब सारे की सारी की समझ आ जाएगी। एंड मैं इसमें आप लोगों को मैक्सिमम डाउन में रूट एक्सेस आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगी। सो, यहाँ पे आप लोगों ने सिंपली वी एम सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो। जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो रूट ऑप्शन है, second expose installer and third जो है वो गूगल प्ले सर्विसेज को इनेबल करने के लिए। एंड यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को फ्लोटे फ्लोटेड आइकन का भी ऑप्शन मिल जाता है, बूट एनिमेशंस को चेंज करने का, वर्चुअल कीज़ एंड आप लोग को रिफ्रेश देखने के रिफ्रेश रेट भी आप लोग चेंज कर सकते हो जो कि up to one twenty F P S तक आप लोग सेट कर सकते हो। एंड इसके बाद यहाँ पे नेटवर्क प्रॉक्सी भी आप लोग को मिल जाएगी, जिसमें आप लोगों की मोबाइल की जो प्रॉक्सी है वो सेकंड बाय सेकंड चेंज होगी, जिससे मतलब आप लोग को पता है कि आपकी राउटिंग जो है वो डिफरेंट लोकेशंस होगी, तो कोई आप लोगों को मतलब ट्रैक नहीं कर पाएगा। सो, यहाँ पर आप लोगों को जो दो फंक्शंस है जिसमें रूट एक्सेस है इस सेवन पॉइंट वन में और एक्सपोज इंस्टॉलर है वो पेड यूज़र के लिए, यानी इसका जो प्रीमियम सब्सक्रिप्शन बाय करोगे तब आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। जबकि थर्ड ऑप्शन आप लोग को जो प्ले स्टोर सर्विसेज है वो आप लोगों को नॉर्मली देखने के लिए मिल जाएगा। जस्ट क्लिक करना है एंड आप लोगों ने यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करना है करना है थोड़ा सा वेट करना है, then आप लोग के पास जो प्ले स्टोर सर्विसेज है वो इनेबल हो जाएंगी।
सो सिंपली जैसे ही आप लोग के पास प्ले स्टोर सर्विसेज इनेबल होती हैं, आप लोगों ने इस वी एम को दोबारा रीस्टार्ट करना है। एंड रीस्टार्ट करने के बाद आप लोग के पास जो प्ले स्टोर सर्विसेज है इस वर्चुअल एंड्रॉयड में seven point one point two Android version में आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी। And here you can see, यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं कि मेरे पास प्ले स्टोर सर्विसेज इनेबल है एंड आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। बट यहाँ पर इसका जो प्रीमियम सब्सक्रिप्शन है वो काफ़ी सस्ता है, तकरीबन दो सौ दो सौ से तीन सौ रुपये का है, जो आप लोग इजीली बाय भी कर सकते हो। एंड इसमें आप लोगों को एनुअल सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगी एंड आप लोगों को मंथली सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगी। बट इस एप्लीकेशन की यूनिकनेस इतनी कमाल की, अगर आप लोग इसको बाय करते तो यकीन जानिए आप लोगों के लिए घाटे का सौदा नहीं होगा। एंड आप लोग ईजिली आपके पास तकरीबन काफ़ी अच्छे फंक्शंस आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक और फंक्शन इन्होंने ऐड किया है जिस पे क्लिक करने के बाद आप लोग जैसी एक और एडिशनल एप्लीकेशंस में आ जाओगे। ये वो एप्लीकेशन रूटेड एप्लीकेशंस है जिससे आप लोग किसी भी एप्लीकेशन में मतलब जुगाड़बाजी कर सकते हो। जैसे फेक लोकेशन का आपके पास आ जाता है, एम टी मैनेजर आ जाता है आपके पास, एंड इसी तरह से आपके पास लकी पैचर जैसी एप्लीकेशंस आ जाती हैं, game guardian, E S file explorer, and इसी तरह से आपके पास जो है गेम किलर जैसी एप्लीकेशंस है जो कि रूटेड एप्लीकेशंस होती हैं। सो यहाँ पे कॉमन टूल्स में आपके पास जो जितने भी एप्लीकेशंस देखने के लिए मिल जाएंगे, इसमें मैक्सिमम आप लोग आप लोगों से रूट एक्सेस गेन करेंगे एंड जो कि आपके आपके काफ़ी काम आने वाली एप्लीकेशंस हैं जो कि नॉर्मली आप लोगों को गूगल पे काफ़ी मुश्किल से देखने के लिए मिल जाएंगी। तो यहाँ पे हमारे पास जो ये वाला एंड्रॉयड है ये seven point one point two Android version है। सो इसको हम सिंपली शट डाउन करके सेकंड एंड्रॉयड वेरिएंट को वर्चुअल एंड्रॉयड को क्रिएट करेंगे। सो सिंपली इसको बंद करने के बाद आप लोगों ने दस जो ऊपर वाला प्लस का बटन है इसको अगेन क्लिक करना है एंड then आप लोगों ने सेकंड वाले को क्लिक करना है। सो सिंपली ब्लू वाले आइकन पे क्लिक करेंगे एंड थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके पास जो we virtual Android है वो क्रिएट हो जाएगा। And here you can see, यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। अगेन इसका एंड्रॉइड वेरिएंट मैं आप लोग को चेकआउट करा देता हूँ। इसका भी Android variant five point one point one Android variant होगा। एंड यहाँ पर भी आप लोगों को सेम फंक्शंस देखने के लिए मिलेंगे तकरीबन मैक्सिममली। हाँ, इसमें भी आप लोगों को जो रूट एक्सेस है और एक्सपोज इंस्टॉलर है वो आ, मतलब प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी देखने के लिए मिलेगा, जबकि आपके पास जो प्ले स्टोर सर्विसेज है वो वो आप लोग नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं। एंड यहाँ पर भी आप लोगों को जो स्पीड है वो काफ़ी इंप्रूव मिलती है, काफ़ी अच्छी स्पीड मिल जाएगी। सो, यहाँ पर आप लोगों को बाकी और ऑप्शन भी मिल जाते हैं, जैसे ट्यूटोरियल का ऑप्शन इन्होंने न्यू ऐड किया है, जिसमें अगर आप लोगों को पता नहीं है तो आप लोग ट्यूटोरियल्स वगैरह को चेकआउट कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। यहाँ पे आप लोगों को gallery, phone, camera and browser वगैरह और ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिल जाता है। एंड कॉमन टूल्स वाला ऑप्शन यहाँ पे भी आप लोग को देखने देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ से आप लोग एप्लीकेशंस को वन क्लिक से इंस्टॉल कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं। एंड आप लोग एक्सपोज इंस्टॉलर में यानी यहाँ पर वर्चुअल एंड्रॉयड में आप लोग काम करके इसे इंपोर्ट कर एक्सपोर्ट करके अपने मोबाइल में भी कॉपी कर सकते हैं।
सो ये वाला एंड्रॉयड भी काफ़ी कमाल का है। एंड यहाँ से हम हमारे यहाँ पे जो बाकी फंक्शंस हैं वो भी आप लोगों को सिंपल देखने के लिए मिल जाएंगी। इसके बाद दो फंक्शन दो एंड्रॉइड्स को क्रिएट करने के बाद आप लोग थर्ड वाला क्रिएट नहीं कर सकते, बट अगर आप लोगों ने प्रीमियम सब्सक्रिप्शन बाय कर लिए which is very good, तो आप लोग बहुत आसानी से मतलब बाकी वर्चुअल एंड्रॉइड को क्रिएट कर सकते हैं। बट अगर आप लोग फ्री यूज़र हैं तो आप लोगों को एक वर्चुअल एंड्रॉइड को डिलीट करना पड़ेगा एंड then आप लोग दूसरा वाला क्रिएट कर सकते हैं। इसका मेथड काफ़ी आसान सा है, मतलब एट ए टाइम हम लोग दो वर्चुअल एंड्रॉइड पे काफ़ी आसानी से काम कर सकते हैं एंड I think ये आप लोग के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। सो सिंपली आप लोगों ने सेटिंग्स में जाना है इस वर्चुअल एंड्रॉइड के एंड वहाँ से इसको डिलीट कर देना है। सो ये काफ़ी सिंपल सा है। इसके बाद अगेन आप लोगों ने प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद आप लोगों ने वर्चुअल एंड्रॉइड को क्रिएट करना है। सो बेसिकली अगर आप लोग सवाल करते हो कि यहाँ पे इतने ज़्यादा वर्चुअल एंड्रॉइड्स को क्रिएट करने की क्या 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 फ़ायदा, जहाँ पे seven point one Android version की भी दो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे और फाइव पॉइंट वन के भी दो मिलेंगी। सो बेसिकली इसमें एक और चीज़ आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी जो कि मैं आप लोग को बता चुका था कि स्टार्टअप में ही कि सेवन पॉइंट वन का जो एक एंड्रॉयड वर्जन है वो सिक्सटी फोर बिट एप्लीकेशंस को सपोर्ट करता है, सिक्सटी फोर बिट एप्लीकेशंस और Games को सपोर्ट करता है। जबकि आप लोगों को पता होगा कि फ्री फायर, कोड एम और पबजी जैसी एप्लीकेशंस के दो वेरिएंट्स आते हैं, एक सिक्सटी फोर बिट में आता है और एक थर्टी टू बिट में आता है। तो अगर आपके पास सिक्सटी फोर बिट का जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं है तो आप लोग सिक्सटी फोर बिट की Games और एप्लीकेशंस को इंस्टॉल नहीं कर सकते। अगर आप लोगों के पास थर्टी टू बिट की Games है तो आप लोग थर्टी टू बिट की का सॉफ्टवेयर नहीं होता तो थर्टी टू बिट के सॉफ्टवेयर्स को आप लोग सपोर्ट नहीं कर सकते और आप लोग उसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। सो इसीलिए यहाँ पे दो एंड्रॉयड वर्जन को क्रिएट किया गया है जहाँ पे आप लोगों को एक सिक्सटी फोर बिट में देखने के लिए मिलेगा और एक थर्टी टू बिट में। अगर आप लोग थर्टी टू बिट में काम करते हैं, थर्टी टू बिट के सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करें, और अगर आप सिक्सटी फोर बिट के एंड्रॉयड मतलब सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग सिक्सटी सिक्सटी फोर बिट वाले वर्चुअल एंड्रॉयड को क्रिएट करें। सो, यहाँ पे इस चीज़ को इसलिए ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर हर एक के वर्चुअल एंड्रॉयड का जो इंटरफेस है वो टोटली डिफरेंट रखा गया है एंड इसके जो सॉफ्टवेयर्स को टोटली डिफरेंट किया गया है। एंड यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं जो कि हम अगर दो वर्चुअल एंड्रॉइड्स को क्रिएट करने की बात करते हैं जिसमें five point one Android variant है एंड यहाँ पर दोनों के जो वर्चुअल का जो इंटरफेस है वो टोटली डिफरेंट है एंड यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। सो यहाँ पे काफ़ी यूनिकनेस है। इस पे आप लोगों को काफ़ी कमाल की बात ये देखने के लिए मिलेगी, अगर आप लोग वर्चुअल एंड्रॉयड में जाकर जो भी जो भी काम करते हैं, जो भी किसी एप्लीकेशन को मॉडिफाई करते हैं, कुछ भी काम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को रूट फंक्शन देखने के लिए मिल जाएगा और उसको आप बहुत आसानी से अपने मोबाइल में एक्सपोर्ट करके कॉपी कर सकते हैं। और अगर आप लोग अपने मोबाइल से किसी एप्लीकेशन को कॉपी करते हैं तो वो इंपोर्ट करके आप अपने इस वर्चुअल एंड्रॉयड में क्रिएट कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं जो अभी करंट वर्चुअल एंड्रॉयड हम लोग यूज़ कर रहे हैं five point one point one Lollipop Android version है। इसमें हमें built inly Play Store services देखने के लिए मिल जाएंगी एंड इसका इंटरफेस काफ़ी चेंज है। इसमें आप लोगों को प्ले स्टोर सर्विसेज इनेबल करना नहीं पड़ता, ये बिल्ट इनली आपके पास इनेबल होती हैं। एंड यहाँ पे भी आप लोग को कॉमन एप्लीकेशन जो एडिशनल एप्लीकेशन है वो भी यहाँ पे इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं।
सो ये भी काफ़ी डिफरेंट है और काफ़ी कमाल का है। एंड इसका भी जो इंटरफेस है वो काफ़ी टोटली डिफरेंट रखा गया बाकी वर्चुअल एंड्रॉयड से। सो, यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। सो अगेन हम लोग दोनों वर्चुअल एंड्रॉइड्स को डिलीट कर देते हैं। एंड अगेन इस वर्चुअल एंड्रॉयड में जो हमारे पास जो वीमोस प्रो का जो एडिशनल एप्लीकेशन, जो न्यू एप्लीकेशन आई, इसमें कमाल की बात आप लोग को ये देखने के लिए मिलेगी जो four point four KitKat Android version है इसको भी इन्होंने ऐड किया है। सो आप लोगों का सवाल ये आता है कि four point four KitKat Android version को ऐड करने की क्या क्या बात बनती है, क्या तुक बनती है। सो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि मोस्टली एप्लीकेशंस को आप लोग अगर अगर आप लोग एडिट करते हैं, उसे मतलब कोई भी काम करते हैं, तो सबसे बेस्ट एंड्रॉयड आप लोग के, के लिए जो बनता है वो four point two Jelly Bean Android version है, four point four KitKat Android version Android version है। सो बेसिकली इसमें आप किसी भी चीज़ को बहुत आसानी से एडिट कर सकते हैं क्योंकि इनकी सिक्योरिटी बहुत ही लो होती है। सो यहाँ पर आप लोगों को किसी तरह की रिस्ट्रिक्शन देखने के लिए नहीं मिलती। सो बहुत ज़्यादा काम लोग करते हैं फोर पॉइंट फोर और four point two Android variants में, जो कि सेवन पॉइंट वन और एंड्रॉयड टेन और एंड्रॉयड इलेवन में आप लोग नहीं कर सकते। वो काम आप लोग four point four KitKat Android variant में जस्ट वन क्लिक से कर सकते हैं। सो, यहाँ पे भी आप लोगों को बाकी सारे फंक्शन सेम मिलेंगे, जबकि इसका जो इंटरफेस है वो टोटली डिफरेंट है। Four point four point four KitKat Android version है। और आप लोगों को मुझे जानता है, मुझे पता होगा कि आप लोगों में से मोस्टली लोगों ने four point four KitKat Android version को यूज़ ही नहीं किया होगा, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट लेटेस्ट एंड्रॉयड वेरिएंट्स हमारे पास आ रहे हैं वो सारे के सारे सेवन एंड्रॉयड इलेवन और एंड्रॉयड टेन पे आ रहे हैं या एंड्रॉयड नाइन एंड्रॉयड पे आ रहे हैं। सो यहाँ पर आप लोगों को जो पुराना एंड्रॉयड है four point four KitKat Android Android variant है, उसका भी काफ़ी दिलचस्प इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा और आप लोग उसे यूज़ कर सकोगे। सो, यहाँ पर आप लोग चेकआउट कर सकते हैं seven point one Nougat version है हमारे पास जो तकरीबन सिक्स्थ है। एंड इसके बाद मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करूँगा उसमें आप लोगों को रूट एक्सेस टोटली फ्री देखने के लिए मिलेगी और बिल्ट इनली आप लोगों के पास अनलॉक होगी। आप लोगों को मोबाइल में इस वर्चुअल एंड्रॉयड में आप लोगों को किसी तरह का रूट अप्लाई करना नहीं पड़ता, जस्ट वन क्लिक से आपके पास ऑलरेडी रूट इनेबल होता है, प्ले स्टोर सर्विसेज इनेबल होंगी, एक्सपोज इंस्टॉलर आप लोग यूज़ कर सकते हैं एंड आप टोटली जो भी करना चाहें उसमें टोटली आप लोग के लिए फ्री मिलेगा। सो इस we VMOS pro में एक वर्चुअल एंड्रॉयड को उन्होंने ऐसा क्रिएट किया है जिसमें टोटली डिफरेंट टोटली सारे यूज़र्स के लिए बिल्कुल फ्री में है एंड जिसमें root access, Play Store services और एक्सपोज इंस्टॉलर आप लोगों को फ्री देखने के लिए मिल जाएगा। बट यहाँ पे seven point one point two two Android variant में आप लोगों को built in ली प्ले स्टोर सर्विसेज देखने के लिए मिल जाएंगी। एंड यहाँ पे एक और चीज़ आप लोगों को देखने मिलती देखने के लिए मिलती है जिसमें आप लोगों को कीबोर्ड कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है। कीबोर्ड को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, डिफरेंट कीबोर्ड्स को सेटअप कर सकते हैं एंड जिसमें आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक लैंग्वेजेस को सेट करके उन्हें यूज़ कर सकते हैं। बाकी सारे के सारे फंक्शंस आप लोगों को सेम मिलते हैं, बट मेन ऑप्शन जो आप लोगों को देखने के लिए मिलता है वो आपके पास है play store services already enabled होती हैं, जिससे इस सॉफ्टवेयर को और सिक्सटी फोर बिट और थर्टी टू बिट दोनों एप्लीकेशंस के लिए कंपैटिबल बनाया गया है। तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट वाला आपके पास five point one two लॉलीपॉप एंड्रॉयड वर्जन है, जिसको जैसे ही क्रिएट करते हैं एंड यहाँ पर आप लोग चेकआउट कर सकते हैं जिसमें सुपर सू की एप्लीकेशन ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। That means कि हमारे पास ये वाला जो वर्चुअल एंड्रॉयड है वो ऑलरेडी रूटेड है। एंड यहाँ पर आप लोगों को रूट बाय करना नहीं पड़ता, ये बिल्कुल रूटेड है एंड फ्री में है, फ्री यूजर्स के लिए। इसमें सुपर सू की एप्लीकेशन आप लोगों को फ्री देखने के लिए मिल जाएंगी। एंड इसका Android version five point one point one lollipop Android version है। एंड इसमें आप लोगों को फ्री फ्री में रूट एक्सेस मिल रहा है, प्ले स्टोर सर्विसेज मिल रही हैं एंड आपके पास बाकी जितने भी सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन है वो टोटली आप लोगों को फ्री देखने के लिए मिल जाएंगी। कैमरा, गैलरी एंड आपके पास ट्रांस आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं एप्लीकेशंस को मोबाइल से और मोबाइल इस एप्लीकेशन से मोबाइल में। एंड यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं जितनी भी एप्लीकेशंस और फाइल्स है वो भी यहाँ पर भी आप लोग जस्ट वन क्लिक से कॉपी और सेंड कर सकते हैं। सो ये इस एप्लीकेशन की यूनिक बात है। एंड यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं कि आप लोग के पास काफ़ी सारे फंक्शंस हैं जो कि बिल्कुल आप लोगों को फ्री देखने के लिए मिलती हैं। सो I hope आप लोगों की वीडियो पसंद आई होगी। ये वीडियो काफ़ी कमाल की थी एंड आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कमेंट में बताना कि ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। एंड नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह काफ़ी कमाल की होगी। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, bye bye, thank you so much watching, take care.